तो शुरू करते हैं इस हफ्ते की खबरों का सिलसिला कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी सुर्खियों के साथ। पहली खबर, सोमवार 27 मई को BSE का शेयर दो खबरों के चलते फोकस में था। पहली ये कि BSE index provider Asia index की बाकी बची 50 फीसदी हिस्सेदारी खरीदने जा रही है। अपने जेवी पार्टनर S&P Dow Jones यानी एसपीडीजेएस से ये हिस्सेदारी 30 करोड़ रुपए की रकम में खरीदी जा रही है। इस सौदे के बाद एशिया इंडेक्स में BSE के 100 फीसदी मालिकाना हक हो जाएगा। इस अधिग्रहण को मार्केट रेगुलेटर सेबी ने दिसंबर 2023 में मंजूरी दे दी थी। दूसरी खबर यह है कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी NSE ने 10 जून से ढाई सौ रुपये से कम प्राइस वाले सभी शेयरों का टिक साइज यानी मिनिमम प्राइस डिफरेंस 5 पैसे से घटाकर 1 पैसा करने का फैसला किया है। टिक साइज दो लगातार बिड्स और ऑफर प्राइसेस के बीच मिनिमम प्राइस डिफरेंस को बताता है। इस फैसले से एक तो लिक्विडिटी को इंप्रूव किया जाएगा और दूसरा बेहतर प्राइस डिस्कवरी होगी। इतना ही नहीं, NSE के इस फैसले से BSE की मोनोपोली खत्म होने की भी आशंका जताई जा रही है। 27 मई को BSE का शेयर एक फीसदी से ज्यादा गिरकर सत्ताईस सौ रुपये पर बंद हुआ। हालांकि दिन के दौरान शेयर छब्बीस सौ बावन रुपये तक भी फिसल गया था। अगली खबर, देश की सबसे मूल्यवान कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज यानी RIL को लेकर इस हफ्ते कई तरह की खबरें थी। पहली खबर यह है कि कंपनी अब भारत के साथ साथ विदेश में भी तेजी से अपनी धाक जमा रही है। 21 मई को आई खबर के मुताबिक कंपनी ने नॉर्वे की नेल एएसए के साथ एक टेक्नोलॉजी लाइसेंसिंग एग्रीमेंट साइन किया है। माना जा रहा है कि यह कदम रिलायंस इंडस्ट्रीज को न्यू ग्रीन एनर्जी, खासकर ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोडक्शन में अपनी पकड़ मजबूत करने में अहम साबित होगा। करार के तहत रिलायंस को इंडिया में नेल के एल्कलाइन इलेक्ट्रोलाइजर्स का एक्सक्लूसिव लाइसेंस और इन इलेक्ट्रोलाइजर्स की को ग्लोबली मैन्युफैक्चर करने का अधिकार मिलेगा। आपको बता दें कि इस समय नेल एएसए की ग्लोबल इलेक्ट्रोलाइजर्स मार्केट्स में पंद्रह फीसदी की हिस्सेदारी है। नॉर्वे के अलावा कंपनी अफ्रीका में भी अपनी पकड़ मजबूत कर रही है। दरअसल जियो प्लेटफॉर्म्स की सब्सिडरी रेडिसिस अफ्रीका में 4G और 5G shared network services प्रदान करने की तैयारी में है। इस पहल में टेक महिंद्रा, नोकिया और घाना सरकार रिलायंस के साथ साझेदारी में है, जो इसमें नेक्स्ट जेन इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी यानी एनजीआईसी के तहत भाग ले रही हैं। 27 मई को RIL का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर दो हज़ार नौ सौ चौंतीस रुपये नब्बे पैसे के स्तर पर बंद हुआ। 29 मई को खबर थी कि RIL क्विक कॉमर्स सेक्टर में एंट्री लेने जा रही है। इस तरह RIL ब्लिंकिट, इंस्टामार्ट, जेप्टो जैसे ऐप्स को टक्कर देगी। रिलायंस पहले से ही अपने जियो मार्ट के साथ ऑनलाइन शॉपिंग सेक्टर में एंट्री कर चुकी है। अब जियो मार्ट पर ही क्विक कॉमर्स सेवा शुरू की जाएगी। इसमें मिनटों में आप घर पर ग्रॉसरी, छोटे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स और रोजाना इस्तेमाल की ज़रूरी चीज़ें मंगा सकते हैं। 29 मई को RIL का शेयर एक फीसदी से ज़्यादा गिरकर दो हज़ार आठ सौ इक्यासी रुपये पाँच पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, सोमवार 27 मई को गेमिंग और मीडिया फर्म Nazara Technologies के अड़तालीस दशमलव आठ चार लाख शेयरों का सौदा हुआ, जो कि कंपनी की करीब साढ़े छह फीसदी हिस्सेदारी के बराबर है। कंपनी की ओर से साझा की गई जानकारी के मुताबिक प्रमोटर मित्तर इन्फोटेक ने कंपनी के प्री IPO निवेशक प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट को यह हिस्सेदारी बेची है। इस सौदे के बाद प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट करीब तेरह फीसदी हिस्सेदारी के साथ कंपनी का सबसे बड़ा सिंगल शेयर होल्डर बन गया है। वहीं मित्तर इन्फोटेक की कंपनी में दस फीसदी से ज्यादा हिस्सेदारी बची है। ये ब्लॉक डील प्रमोटर्स को थोड़ी लिक्विडिटी मुहैया करवाने के लिए की गई है और प्रमोटर्स की कंपनी में आगे और हिस्सेदारी बेचने की कोई योजना नहीं है। 27 मई को नज़ारा टेक का शेयर साढ़े ग्यारह फीसदी की बढ़त के साथ छह सौ पिचासी रुपये के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि शेयर का इंट्राडे हाई छह सौ नब्बे रुपये पिचासी पैसे था। अगली खबर, Paytm की पेरेंट कंपनी 197 कम्युनिकेशंस की सहयोगी company Paytm general insurance limited यानी पीजीआईएल ने इंश्योरेंस रेगुलेटर इरडा से जनरल इंश्योरेंस कारोबार के लाइसेंस के लिए दी अर्जी वापस ले ली है। Paytm का कहना है कि वो अब अपनी एक और subsidiary Paytm insurance broking private limited यानी पीआईबीपीएल के जरिए इंश्योरेंस डिस्ट्रीब्यूशन पर फोकस करेगी और इस कारोबार में अपनी पकड़ को और मजबूत करने के लिए Paytm, Digit, Acko, New India, Bajaj Allianz, Tata AIG और अन्य इंश्योरेंस कंपनियों के साथ पार्टनरशिप गहरी करने पर फोकस करेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये अर्जी वापस लेने से कंपनी साढ़े नौ सौ करोड़ रुपए बचा पाएगी जो उसने पीजीआईएल में निवेश के लिए प्रस्तावित किए थे। 27 मई को Paytm का शेयर पाँच फीसदी के ऊपरी सर्किट पर तीन सौ सत्तावन रुपये पचानवे पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, 50 साल से ज्यादा के लंबे इतिहास में Tata Motors की यूके की सब्सिडरी जेएलआर ने एक ऐतिहासिक फैसला लिया है। दरअसल बीते वीकेंड पर खबर थी कि जेएलआर ने अपने आइकॉनिक रेंज रोवर और रेंज रोवर स्पॉट मॉडल्स को यूके यानी ब्रिटेन से बाहर असेंबल करने का फैसला लिया है। इस फैसले के चलते Tata Motors के पुणे में स्थित मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में नई असेंबली लाइन तैयार की जाएगी। भारत में असेंबल करने से इन गाड़ियों की कीमत में 18 से 22 फीसदी की कमी होने की संभावना है। रेंज रोवर की कीमत 3.3 करोड़ रुपए से घटकर 2.6 करोड़ रुपए और रेंज रोवर स्पॉट की कीमत एक करोड़ अस्सी लाख रुपए से घटकर एक करोड़ चालीस लाख रुपए रह जाएगी। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में विदेशी गाड़ियों को असेंबल करने पर 15 फीसदी पूरी तरह इंपोर्टेड मॉडल्स पर 100 फीसदी से ज्यादा ड्यूटी लगती है। 27 मई को Tata Motors का शेयर हल्की गिरावट के साथ नौ सौ उनसठ रुपये बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, रिलायंस समूह की फाइनेंशियल सर्विसेज कारोबार से जुड़ी कंपनी Jio Financial सर्विसेज यानी जेएफएसएल ने रिलायंस रिटेल से छत्तीस हजार करोड़ रुपए के टेलीकॉम उपकरण खरीदने के लिए अपने शेयरधारकों से मंजूरी मांगी है। गुरुवार 30 मई को जारी हुए पोस्टल बैलेट के नोटिस के मुताबिक वोटिंग 22 जून को खत्म होगी। माना जा रहा है कि यह डील 2025-26 में पूरी होने की संभावना है। इस डील के मुताबिक जेएफएसएल की सब्सिडरी जियो लीजिंग सर्विसेज यानी JLSL device as a service यानी डास के जरिए ऑपरेटिंग लीज कारोबार में उतरेगी। जेएलएसएल की ओर से टेलीकॉम उपकरण खरीदने खरीदे जाएंगे जिसमें राउटर्स और सेलफोन शामिल होंगे। उसके बाद ये कंपनी इन खरीदे हुए उपकरणों को रिलायंस ग्रुप की टेलीकॉम इकाई रिलायंस जियो के ग्राहकों को लीज करेगी। खबरों के अनुसार जेएफएसएल जियो इन्फोकॉम की कुछ सेवाएं जैसे एयर फाइबर, वाईफाई, फ़ोन और लैपटॉप्स लीज करेगी और इस तरह डिवाइस लीजिंग मार्केट में उसका सीधा मुकाबला लेनोवो और एचपी से होगा। 27 मई को Jio Financial का शेयर करीब डेढ़ फीसदी की गिरावट के साथ तीन सौ साठ रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। इकतीस मई को खबर थी कि कंपनी ने जियो फाइनेंस के नाम से एक नया ऐप लॉन्च किया है। ये ऐप गूगल पे, फोन पे जैसे बड़े फिनटेक ऐप्स को टक्कर देगा। इस ऐप की फिलहाल बीटा टेस्टिंग की जा रही है और यूजर फीडबैक के बाद इसे और बेहतर किया जाएगा। इस ऐप पर UPI payment, bill payment, insurance advisory और डिजिटल बैंकिंग जैसी सेवाएं दी जाएंगी। बाद में होम लोन और लोन अगेंस्ट म्यूचुअल फंड जैसे क्रेडिट प्रोडक्ट भी दिए जाएंगे। इकतीस मई को Jio Financial का शेयर करीब पौने एक फीसदी गिरकर तीन सौ पैंतालीस रुपये के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर तीन सौ सत्तावन रुपये नब्बे पैसे तक भी उछल गया था। अगली खबर, अदानी समूह की कंपनियां बीते पूरे हफ्ते में कई खबरों के चलते फोकस में रही। 27 मई को खबर थी कि इक्विटी और डेट के जरिए Adani Group तैंतीस हजार पाँच सौ पच्चीस करोड़ रुपए जुटाने की तैयारी कर रहा है। इस कड़ी में कंपनी इस हफ्ते रोड शो शुरू करने जा रही है। निवेशकों को रिन्यूएबल एनर्जी, पेट्रोकेमिकल और इंफ्रास्ट्रक्चर में कंपनी के इन्वेस्टमेंट प्लान के बारे में जानकारी देने के लिए Adani Group दुनिया के बड़े शहरों में रोड शो करेगा। 27 मई की शाम को खबर आई कि अदानी एनर्जी सॉल्यूशंस के बोर्ड ने साढ़े बारह हजार करोड़ रुपए तक की रकम जुटाने को मंजूरी दे दी है। कंपनी ने कहा है कि यह रकम शेयर जारी कर, क्यूआईपी या अन्य किसी तरीके से जुटाई जाएगी। 27 मई को अदानी एनर्जी का शेयर मामूली बढ़त के साथ एक हजार नौ सौ सत्ताईस रुपये पचास पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। 28 मई को खबर थी कि Adani Group की फ्लैगशिप कंपनी अदानी एंटरप्राइजेस के बोर्ड ने 16,600 करोड़ रुपए जुटाने को मंजूरी दे दी है। बोर्ड ने कंपनी को क्यूआईपी या किसी दूसरे माध्यम से फंड जुटाने को मंजूरी दी है। 28 मई को अदानी एंटरप्राइजेस का शेयर डेढ़ फीसदी की कमजोरी लेकर तीन हजार दो सौ उनचालीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। 29 मई को खबर थी कि देश के दिग्गज कारोबारी गौतम अदानी अब फिनटेक के क्षेत्र में उतरने की तैयारी में हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक अदानी समूह जल्द ही यूपीआई लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकता है। ग्रुप की को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने की भी योजना है। इसके लिए ग्रुप की कई बैंकों से बातचीत चल रही है। यही नहीं, कंपनी सरकारी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ओएनडीसी के जरिए ऑनलाइन शॉपिंग सर्विसेज मुहैया कराने पर भी विचार कर रही है। इस बीच अदानी और Paytm के फाउंडर विजय शेखर शर्मा के बीच अहमदाबाद में एक मीटिंग हुई है। इसके बाद Paytm में अदानी समूह के हिस्सेदारी खरीदने की अटकलें भी लगाई जा रही थी। आपको बता दें कि फिलहाल Paytm में कंपनी के फाउंडर विजय शेखर शर्मा की करीब उन्नीस फीसदी हिस्सेदारी है। उनतीस मई को इन खबरों के चलते Paytm का शेयर पाँच फीसदी के ऊपरी सर्किट पर तीन सौ उनसठ रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ। तीस मई को खबर थी कि Paytm ने अदानी समूह की ओर से हिस्सा खरीद की खबरों से इनकार कर दिया है। हालांकि अदानी समूह की ओर से इस मामले पर कोई सफाई नहीं दी गई थी। हिस्सा खरीद की खबर को अफवाह बताने के बावजूद तीस मई को भी Paytm का शेयर लगातार दूसरे दिन पाँच फीसदी के ऊपरी सर्किट पर जाकर बंद हुआ। इकतीस मई को खबर थी कि अदानी पोर्ट्स की सब्सिडरी कंपनी एआईपीएच ने तंजानिया के डर एस सलाम पोर्ट के कंटेनर टर्मिनल टू यानी सी टी टू को ऑपरेट और मैनेज करने के लिए तंजानिया पोर्ट्स अथॉरिटी के साथ तीस साल का कंसेशन एग्रीमेंट साइन किया है। तीस मई को अदानी पोर्ट्स का शेयर, माफ कीजिए, इकतीस मई को अदानी पोर्ट्स का शेयर चार फीसदी की बढ़त के साथ एक हजार चार सौ।
रुपये के स्तर पर बंद हुआ और दिन के दौरान एक हजार चार सौ सत्तावन रुपये पाँच पैसे के 52 वीक हाई के बेहद करीब पहुंच गया था। अगली खबर, Mamaearth की पेरेंट कंपनी होनासा कंज्यूमर ने कॉस्मेटिक फॉर्मुलेशंस और डेवलपमेंट कंपनी कॉस्मोजेनेसिस लैब्स के एसेट के अधिग्रहण की घोषणा की है। दोनों कंपनियों के बीच करीब चार करोड़ रुपए में यह सौदा तय हुआ है। आपको बता दें कि होनासा की ओर से ये अब तक का चौथा अधिग्रहण है। इस अधिग्रहण से होनासा को कॉस्मोजेनेसिस की दिल्ली में मौजूद एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी और करीब 4000 ब्यूटी प्रोडक्ट्स के फॉर्मुलेशंस हासिल हुए हैं। इससे पहले इस कंपनी ने डॉक्टर शेठ को 28 करोड़ रुपए के वैल्यूएशन पर, बी ब्लंट को 135 करोड़ रुपए के वैल्यूएशन पर और कंटेंट प्लेटफॉर्म मॉस मॉम मॉम्सप्रेसो को एक अनाम राशि में खरीदा था। 28 मई को Mamaearth के शेयर में डेढ़ फीसदी से ज्यादा की कमजोरी के साथ चार सौ उन्नीस रुपये सत्तर पैसे के स्तर पर कारोबार की समाप्ति देखने को मिली। अगली तरफ, एक तरफ जहां चुनाव के बाद मोबाइल टैरिफ बढ़ने से जुड़ी खबरें आ रही हैं, वहीं ऐसा करना Vodafone Idea के लिए आसान नहीं होगा। बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज के एक सर्वे के में सामने आया है कि बयालीस फीसदी Vodafone Idea के ग्राहकों ने कहा है कि अगर कंपनी टैरिफ बढ़ाती है तो वो या तो कम कीमत वाले प्लान पर स्विच करेंगे या फिर अपनी सेकेंडरी सिम बंद कर देंगे। वहीं दूसरी ओर कंपनी ने अपने फोर जी और फाइव जी ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए एक्स्ट्रा डेटा की पेशकश वाले रिचार्ज प्लान की घोषणा की है। Vodafone Idea की ओर से ये ऑफर वीआई गारंटी प्रोग्राम के तहत दिया जाएगा। कंपनी का ये ऑफर सीमित अवधि के लिए होगा, जिसके तहत प्रीपेड ग्राहकों को एक साल की अवधि के लिए एक सौ तीस जीबी गारंटेड एक्स्ट्रा डेटा दिया जाएगा। कंपनी ने कहा है कि एक सौ तीस जीबी डेटा यूजर्स को एक साथ नहीं मिलेगा। हर अट्ठाईसवें दिन दस जीबी डेटा अकाउंट में ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो जाएगा और ऐसा ये तेरह बार होगा। यूजर्स को इस ऑफर को पाने के लिए दो सौ उनचालीस रुपये और उससे ज़्यादा के डेली डेटा अनलिमिटेड प्लान का रिचार्ज करना होगा। अट्ठाईस मई को Vodafone Idea के शेयर में करीब साढ़े तीन फीसदी की कमजोरी के साथ चौदह रुपये पचपन पैसे के एक स्तर पर कारोबार का अंत देखने को मिला। अगली खबर, देश की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी भारतीय जीवन बीमा निगम यानी LIC हेल्थ इंश्योरेंस कारोबार में उतरने की तैयारी में है और इसके लिए कंपनी के अधिग्रहण का रास्ता अपनाने की योजना है और कंपनी अवसर तलाश रही है। कंपनी के चेयरमैन सिद्धार्थ मोहंती ने खुद कहा है कि वो इसके लिए किसी बेहतरीन कंपनी की तलाश में है। दरअसल फरवरी 2024 में पार्लियामेंट्री कमेटी ने सरकार को कंपोजिट इंश्योरेंस लाइसेंस देने की सिफारिश की थी, जिससे इंश्योरेंस कंपनियों के खर्च और रेगुलेटरी बर्डन में कमी आएगी। फिलहाल लाइफ इंश्योरेंस कंपनियों को हेल्थ इंश्योरेंस से जुड़े बेनिफिट्स देने की मंजूरी नहीं है। माना जा रहा है कि नई सरकार की ओर से कंपोजिट लाइसेंस देने पर विचार किया जाएगा। 28 मई को LIC का शेयर दो फीसदी से ज्यादा गिरकर एक हजार चौदह रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, मंगलवार 28 मई को तीन कंपनियों के शेयरों में बड़ी ब्लॉक डील हुई। इनमें पहला नाम है विंड एनर्जी सॉल्यूशंस मुहैया कराने वाली कंपनी Inox Wind का, जिसके शेयर में दस फीसदी का निचला सर्किट लग गया था। इस कंपनी के एक करोड़ उनहत्तर लाख शेयरों की ब्लॉक डील हुई। एक सौ इक्यावन रुपए के औसत भाव पर हुए सौदे की वैल्यू चार सौ चौदह करोड़ रुपए आंकी गई है। इस ब्लॉक डील में प्रमोटर Inox Wind एनर्जी ने अपनी पाँच फीसदी हिस्सेदारी बेची है। मार्च अंत तक प्रमोटर Inox Wind एनर्जी के पास इस कंपनी की अड़तीस दशमलव चार तीन फीसदी हिस्सेदारी थी, जो इस सौदे के बाद घटकर तैंतीस दशमलव चार तीन फीसदी हो गई है। इस ब्लॉक डील में गोल्डमैन सैक्स, बीएनपी पारिबा और ओको वर्ल्ड ओको विजन क्लासिक फंड के नाम खरीदारों की सूची में सामने आए हैं। कारोबार के अंत में Inox Wind के शेयर में दस फीसदी के निचले सर्किट पर एक सौ सैंतालीस रुपये पचहत्तर पैसे के स्तर पर कारोबार की क्लोजिंग देखने को मिली। दूसरा नाम है टिमकेन इंडिया का, जिसके करीब पौने सात फीसदी शेयरों की बड़ी ब्लॉक डील हुई। इस सौदे की वैल्यू एक हजार आठ सौ करोड़ रुपए आंकी गई है, जिसमें कंपनी के विदेशी प्रमोटर टिमकेन सिंगापुर ने अपनी हिस्सेदारी बेची है। मार्च तिमाही के अंत तक विदेशी प्रमोटर के पास इस कंपनी की करीब साढ़े सत्तावन फीसदी हिस्सेदारी थी, जो कि साढ़े चार करोड़ शेयरों के बराबर बैठती है। अट्ठाईस मई को कारोबार के अंत में शेयर में पौने चार फीसदी की बढ़त के साथ चार हजार एक सौ एक रुपये पर कारोबार की क्लोजिंग हुई। हालांकि दिन के दौरान शेयर चार हजार दो सौ अट्ठावन रुपये सत्तर पैसे तक भी उछल गया था। तीसरा नाम है कॉनकॉर्ड बायोटेक का, जिसके सैंतीस लाख शेयरों यानी करीब साढ़े तीन फीसदी हिस्से की ब्लॉक डील हुई। फ्लोर प्राइस से सवा छह फीसदी ऊपर चौदह सौ एक रुपये पच्चीस पैसे पर हुई इस ब्लॉक डील की वैल्यू पाँच सौ उन्नीस करोड़ रुपए बताई गई है। इस ब्लॉक डील में कंपनी के एक शेयरधारक ओंटारियो इंक की ओर से हिस्सेदारी बेची गई है। मार्च तिमाही तक ओंटारियो इंक के पास कंपनी की करीब साढ़े पाँच फीसदी हिस्सेदारी थी और माना जा रहा है कि ओंटारियो इंक की बाकी बची हिस्सेदारी पर नब्बे दिनों का लॉक इन पीरियड होगा, यानी कि अतिरिक्त हिस्सा बिक्री से पहले ओंटारियो इंक को अब नब्बे दिन का इंतजार करना होगा। अट्ठाईस मई को कॉनकॉर्ड बायोटेक का शेयर करीब ढाई फीसदी की गिरावट लेकर एक हज़ार चार सौ छह रुपये पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर एक हज़ार तीन सौ पचपन रुपये तक भी फिसल गया था। अट्ठाईस मई की शाम को खबर आई कि इस ब्लॉक डील में गवर्नमेंट पेंशन फंड ग्लोबल के लिए नॉर्जस बैंक ने एक हज़ार तीन सौ छियासी रुपये पचानवे पैसे के भाव पर छह लाख शेयरों या करीब आधा फीसदी हिस्सेदारी की खरीदारी की है। उनतीस मई को कॉनकॉर्ड बायोटेक का शेयर करीब चार फीसदी के उछाल के साथ एक हज़ार चार सौ पचास रुपये पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर पाँच सौ उनतीस रुपये पचासी पैसे तक भी फिसल गया था। चौदहवीं खबर, Aditya बिरला ग्रुप की कंपनी Hindalco ने अपनी अमेरिकी सब्सिडरी कंपनी नोवेलिस को यूएस में लिस्ट करवाने के लिए दस्तावेज दाखिल कर दिए हैं। नोवेलिस के IPO का प्राइस बैंड अट्ठारह से इक्कीस डॉलर प्रति शेयर तय किया गया है। इस IPO के जरिए कंपनी की साढ़े चार करोड़ शेयर जारी कर साढ़े चौरानवे करोड़ डॉलर जुटाने की योजना है। इस IPO के जरिए जुटाई जा रही रकम के हिसाब से कंपनी बारह दशमलव छह अरब डॉलर के वैल्यूएशन को टारगेट कर रही है, जबकि दो हज़ार सात में नोवेलिस को Hindalco ने महज छह सौ करोड़ डॉलर की रकम में खरीदा था। उनतीस मई को Hindalco का शेयर कमजोर बाजार में भी साढ़े तीन फीसदी की मजबूती के साथ सात सौ पाँच रुपये तीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था और इंटरडे में शेयर ने सात सौ तेरह रुपये पचास पैसे की रिकॉर्ड ऊंचाई को भी छुआ था। अगली खबर, भारती ग्रुप की कंपनी Bharti Axa Life और SBI Life Insurance के बीच करार की बातचीत टूट गई है। दोनों कंपनियों में लाइफ इंश्योरेंस वेंचर को लेकर सहमति नहीं बन पाई है, जिससे इंश्योरेंस सेक्टर से मित्तल फैमिली के बाहर निकलने में देरी हुई है। लेकिन साथ ही प्राइवेट इक्विटी निवेशकों के लिए फर्म को खरीदने का रास्ता भी खुल गया है। मित्तल परिवार Bharti Axa Life को बेचना चाह रहा है क्योंकि भारती ग्रुप टेलीकॉम सेक्टर पर फोकस करना चाहता है।
उनतीस मई को SBI Life Insurance का शेयर ढाई फीसदी की कमजोरी के साथ एक हजार चार सौ चौदह रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, बुधवार 29 मई को PNB Housing Finance के करीब सवा करोड़ शेयरों यानी पौने पाँच फीसदी हिस्से की BSE पर बड़ी ब्लॉक डील हुई। इस ब्लॉक डील में एशिया अपॉर्चुनिटीज फाइव मॉरिशस और जनरल एटलांटिक सिंगापुर फंड ने अपनी हिस्सेदारी बेची है। मार्च अंत तक एशिया अपॉर्चुनिटीज फाइव के पास कंपनी की नौ दशमलव आठ आठ फीसदी और जनरल एटलांटिक सिंगापुर फंड के पास करीब पौने दस फीसदी हिस्सेदारी थी। उनतीस मई को PNB Housing Finance के शेयर में पौने सात फीसदी की कमजोरी के साथ सात सौ पैंतीस रुपये के स्तर पर कारोबार की समाप्ति हुई। हालांकि शेयर का इंटरडे लो सात सौ चौबीस रुपये का था। अगली खबर, गुरुवार 30 मई को Awfis Space Solutions के IPO की लिस्टिंग हुई, जो कि अच्छी कही जानी चाहिए। दरअसल NSE पर Awfis Space Solutions का IPO चार सौ पैंतीस रुपये प्रति शेयर के भाव पर लिस्ट हुआ, यानी कि इशू प्राइस से करीब साढ़े तेरह फीसदी प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई, क्योंकि इस IPO का इशू प्राइस तीन सौ तिरासी रुपये प्रति शेयर था। इस IPO को निवेशकों से शानदार रिस्पांस मिला था। ये IPO 108 गुना से ज़्यादा सब्सक्राइब हुआ था। इस IPO के जरिए कंपनी ने कुल पाँच सौ निन्यानवे करोड़ रुपए के आसपास की रकम जुटाई है। कारोबार के अंत में ऑफिस स्पेस का शेयर चार सौ पंद्रह रुपये पचानवे पैसे के स्तर पर बंद हुआ, जो कि चार सौ पैंतीस रुपये के ओपनिंग प्राइस से करीब साढ़े चार फीसदी नीचे है, पर तीन सौ तिरासी रुपये के इशू प्राइस के मुकाबले करीब साढ़े आठ फीसदी के प्रीमियम पर है। अगली खबर, बिरला ग्रुप की flagship company Aditya Birla Capital ने अपनी हाउसिंग फाइनेंस कारोबार से जुड़ी subsidiary company Aditya Birla housing finance में 300 करोड़ रुपए का निवेश किया है। यह निवेश राइट्स शेयरों के जरिए किया गया है, जिसके बाद एबी कैपिटल की Aditya Birla Housing Finance में हिस्सेदारी बिना बदलाव के सौ फीसदी पर बरकरार है। ये निवेश कंपनी की ग्रोथ को सपोर्ट करने और फंडिंग की जरूरतों को पूरा करने के लिए किया गया है। तीस मई को एबी कैपिटल का शेयर करीब पौने दो फीसदी की गिरावट के साथ दो सौ इक्कीस रुपये अस्सी पैसे के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि कारोबार के शुरुआती कुछ मिनटों में शेयर दो सौ छब्बीस रुपये सत्तर पैसे तक भी उछल गया था। अगली खबर, गुरुवार 30 मई को Kfin Tech की छह फीसदी हिस्सेदारी की ब्लॉक डील हुई। ये ब्लॉक डील सात सौ बीस रुपए के फ्लोर प्राइस पर हुई। इस सौदे में जनरल अटलांटिक ने अपनी हिस्सेदारी बेची है। इस सौदे के बाद जनरल अटलांटिक के पास कंपनी की इकतीस दशमलव दो तीन फीसदी हिस्सेदारी बचेगी। आपको बता दें कि प्रमोटर ग्रुप जनरल अटलांटिक ने जनरल अटलांटिक सिंगापुर फंड और जनरल अटलांटिक सिंगापुर के एफ टी के जरिए इस कंपनी में हिस्सेदारी बेची है। सिंगापुर फंड के पास अड़तीस दशमलव शून्य तीन फीसदी और सिंगापुर के एफ टी के पास इस कंपनी की शून्य दशमलव नौ चार फीसदी हिस्सेदारी थी। तीस मई को Kfin Tech के शेयर में नौ फीसदी से ज़्यादा की गिरावट के साथ छह सौ छिहत्तर रुपये के स्तर पर दिन के निचले स्तर के करीब कारोबार की समाप्ति देखने को मिली। अगली खबर, गुरुवार 30 मई को पी फर्म टीपीजी एशिया ने वायर और केबल बनाने वाली कंपनी RR Kabel में अपनी पूरी हिस्सेदारी बेच दी है। इस डील में टीपीजी एशिया ने करीब पाँच फीसदी हिस्सेदारी या छप्पन लाख से ज़्यादा शेयरों की बिकवाली की है। करीब सत्रह सौ एक रुपये के भाव पर बेची गई हिस्सेदारी की वैल्यू लगभग नौ सौ अट्ठावन करोड़ रुपए आंकी गई है। टीपीजी एशिया ने प्री IPO यानी करीब पाँच साल पहले RR Kabel का करीब इक्कीस फीसदी हिस्सा खरीदा था। तब से लेकर अब तक पीई फर्म ने धीरे धीरे अपनी हिस्सेदारी कम की है। इस ब्लॉक डील में Edelweiss mutual fund, Tata mutual fund, Goldman Sachs, Citi group, Morgan Stanley, ICICI Pru mutual fund, Blackstone Aqua, Reliance Nippon Life और एचडीएफसी स्टैंडर्ड लाइफ समेत कई निवेशकों ने हिस्सेदारी खरीदी है। तीस मई को RR Kabel का शेयर एक चौथाई फीसदी से ज़्यादा गिरकर एक हज़ार सात सौ अठारह रुपये अस्सी पैसे पर बंद हुआ। हालांकि शुरुआती कुछ मिनटों में शेयर एक हज़ार आठ सौ बीस रुपये तक भी उछल गया था। अगली खबर, टू व्हीलर बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक Hero MotoCorp की फाइनेंशियल सर्विसेज कारोबार से जुड़ी सहयोगी कंपनी Hero FinCorp ने IPO लाने की तैयारी कर ली है। इस कंपनी के बोर्ड ने उनतीस मई को हुई बैठक में IPO लाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस IPO में फ्रेश इशू के जरिए कंपनी की चार हजार करोड़ रुपए जुटाने की योजना है, यानी कि ये रकम कंपनी के पास आएगी। इसके अलावा ऑफर फॉर सेल यानी ओएफएस के जरिए कंपनी के मौजूदा शेयरधारक भी अपनी हिस्सेदारी बेचेंगे। इस कंपनी में प्रमोटर्स यानी मुंजाल फैमिली की पैंतीस से उनचालीस फीसदी हिस्सेदारी है और बाकी बचा हिस्सा Apollo Global, Chris Capital, Credit Suisse जैसे प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर्स और Hero MotoCorp के कुछ डीलर्स के पास है। ये company education loan, small and medium size businesses को लोन देने और टू व्हीलर फाइनेंसिंग से जुड़ी सेवाएं देती है। ये कंपनी Hero MotoCorp के नेटवर्क पर करीब दो हज़ार रिटेल फाइनेंस टच पॉइंट्स के साथ साथ देश भर में चार हज़ार से ज़्यादा सिटीज़ और टाउन्स में मौजूद है। तीस मई को Hero MotoCorp का शेयर कमजोर बाजार में भी हल्की बढ़त के साथ पाँच हज़ार एक सौ बावन रुपये के स्तर पर बंद हुआ और शेयर का इंटरडे हाई पाँच हज़ार एक सौ छियासी रुपये पिचानवे पैसे था। अगली खबर, मुरुगप्पा ग्रुप की company Tube Investments of India की सहयोगी कंपनी टीआई क्लीन मोबिलिटी ने इलेक्ट्रिक ट्रक बनाने वाली कंपनी आईपीएल टेक इलेक्ट्रिक में हिस्सेदारी बढ़ा ली है। टीआई क्लीन मोबिलिटी ने आईपीएल टेक में अपनी हिस्सेदारी करीब पौने छियासठ फीसदी से बढ़ाकर साढ़े नवासी फीसदी कर ली है। इस हिस्सा खरीद के लिए कंपनी ने एक सौ पचासी करोड़ रुपए की रकम खर्च की है। टीआई क्लीन मोबिलिटी की ओर से ये निवेश इलेक्ट्रिक ट्रक बिजनेस में अपनी हिस्सेदारी कंसोलिडेट करने की योजना के तहत किया गया है। खबर के चलते इकतीस मई को Tube Investments of India का शेयर पैंतीस रुपये तक लुढ़क गया था, जो कि एक महीने का निचला स्तर है, पर कारोबार का अंत करीब सवा तीन फीसदी की कमजोरी के साथ तीन हजार पाँच सौ उनासी रुपये के स्तर पर देखने को मिला।